इधर Delhi में niti ayog की बैठक जारी है। आपको बता दें कि cm bhupesh baghel ने GST क्षतिपूर्ति का मुद्दा इस बैठक में उठाया। GST कर प्रणाली से राज्यों को राजस्व की हानि हुई है, ये बात उन्होंने कही। बता दें कि GST क्षतिपूर्ति अनुदान जून 2022 के बाद भी जारी रखने का आग्रह किया गया है cm bhupesh baghel द्वारा। साथ ही रॉयल्टी दर में संशोधन का आग्रह भी सीएम ने किया है। तो कोयला सहित मुख्य खनिजों की रॉयल्टी दर में संशोधन का आग्रह इस बैठक में cm bhupesh baghel ने किया। नवीन पेंशन योजना में जमा राशि की वापसी की मांग की, साथ ही शहरों से लगे ग्रामीण क्षेत्रों में मनरेगा लागू की मांग भी की है। तो बता दें कि आज एक बड़ी बैठक niti ayog की हुई है और इस बैठक में cm bhupesh baghel ने कई मुद्दे उठाए। GST क्षतिपूर्ति का मुद्दा भी उन्होंने उठाया, साथ ही साथ रॉयल्टी दर में संशोधन की बात उन्होंने कही। 20,000 से कम आबादी के शहरों में मनरेगा लागू की जाए, ये मांग भी cm bhupesh ने इस बैठक में रखी।